पंचकूला हिंसा मामले में पुलिस कोर्ट में नहीं दे पाई सबूत। श्रीगंगानगर के कस्तूरीलाल समेत 10 आरोपी बरी। राम रहीम को दोषी ठहराए जाने के बाद भड़की थी हिंसा। डेरा सच्चा सौदा प्रमुख गुरमीत राम रहीम को दोषी करार दिए जाने के बाद पंचकूला में हुई हिंसा के मामले में अदालत ने 10 आरोपियों को बरी कर दिया है। बरी किए गए आरोपियों में श्रीगंगानगर का कस्तूरीलाल भी शामिल है। गौरतलब है कि 25 अगस्त 2017 को पंचकुला स्थित स्पेशल सीबीआई कोर्ट से जब डेरा प्रमुख राम रहीम को साध्वी यौन शोषण मामले में दोषी करार दिया गया था तो उस दौरान पंचकुला में हिंसा फैल गई थी। मीडिया, फायर ब्रिगेड सहित अन्य की गाड़ियों को आग लगा दी गई थी। इस दौरान फायर ब्रिगेड की जो गाड़ियां मीडिया की गाड़ियों में लगी आग को बुझाने की कोशिश कर रही थी, उसे ही आग के हवाले कर दिया गया था। इस मामले में पंचकुला पुलिस ने फायर ब्रिगेड कर्मी सुरेंद्र की शिकायत पर मुकदमा दर्ज कर 10 आरोपियों को पकड़ा था, जिसके चलते अब इसी केस में पंचकुला कोर्ट ने अपना फैसला सुनाते हुए 10 आरोपियों को बरी कर दिया है। असल में पंचकुला पुलिस ने इस केस में जिन आरोपियों को पकड़ा था, पुलिस उनके खिलाफ कोर्ट में पक्के सबूत पेश नहीं कर पाई, जिसके कारण कोर्ट ने सबूतों के अभाव में आरोपियों को बरी कर दिया। 25 अगस्त को पंचकुला में हेफेड चौक के पास फरीदाबाद से आई फायर ब्रिगेड की गाड़ी को आग लगा दी गई थी। ये फायर ब्रिगेड उस दौरान मीडिया की गाड़ियों में लगी आग को बुझा रही थी। इस गाड़ी में मौजूद ड्राइवर सुरेंद्र कुमार को पीटा गया था और सामान सहित इस गाड़ी को भी आग के हवाले कर दिया गया था। इस दौरान गाड़ी में पांच जोड़े ममबूट, पांच हेलमेट, कंबल समेत अन्य सामान भी जल गए थे। पुलिस ने पटियाला के रहने वाले दलबीर सिंह, अमृतपाल, गुरिंदर सिंह, भगवंत सिंह, देवी दयाल, नजीर सिंह, संगरूर के रहने वाले जगदीश सिंह, जगतार सिंह और श्री गंगानगर के रहने वाले कस्तूरी तथा रोहतक के रहने वाले मधुर हंस के खिलाफ आईपीसी की धारा 148, एक सौ उनचास, एक सौ अट्ठासी, चार सौ पैंतीस, तीन सौ सात के तहत मामला दर्ज किया था। पुलिस ने धारा 307 की धारा को केस रजिस्टर्ड करने के बाद दर्ज किया था। पंचकुला की कोर्ट ने गुरुवार को इन आरोपियों को बरी किया है। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।